सब्सक्राइब किजिए सेंड्रल इंडिया मीडिया चैनल को और यहाँ पर इस बैल आइकन को दबाईए लेटेस्ट आटो मुबाईल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए प्रेंड्स यह है रॉयल इंफिल्ड बुलेट ट्रायल वर्क्स रेप्लीका 350 यह रेप्लीका इस गाड़ी को इसलिए बोला गया है कि जो ओरिजिनल बुलेट ट्रायल थी उसको रॉयल इंफिल्ड ने 1948 में लॉंच करा था और वो पहली प्रोड़क्शन मोटरसाइकल थे जि सिमिलर हम लोगों को मिलती है यह जो गाड़ी है यह 346 CC के एंजिन से यहां पर पावर आती है जो हमने जो हमने अल्रेडी बुलेट 350 में यहां पर देखा है यह जो एंजिन है 20 PS का पावर और 28 NM का टॉक जनरेट करता है तरह का बैजिंग यहां पर मिल जाता है रोयल पीछे का फेंडर भी अगर आप लोग देखेंगे थोड़ा से मिलता है करना ऐसा लगता है कि यह प्रॉपर अप्रोड वर्जन है जो हमारी ओरिजिनल बुलेट 350 आती है स्क्रेंबलर जैसा लोग इसको यहां पर दिया गया है एडवेंचर फ्रेंडली इस गाड़ी को बो है इसके मिलर स्क्रेंट में अल्रेडी देख चुके है 350 CC का एयर कूल एंजिन मिलता है उस तरीका का जैसा कि मैंने बताया 346 CC का एंजिन है यह जो 20PS का पावर 28NM का टॉक यहां पर जन्रेट करता है है हैंडल बार चेंज कर रहा है बुलेट 350 और क्लासिक्रिफ्ट इसक्र तरीके की मिलती है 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 अपर इडमेंट स्विच्ट है श्क्रीक राटन बॉक देख रहा है प्रेंट लोग कुछ इस तरीके का, हेलो जन हेड्लेम के साथ महीं आती है, प्रेंट पेंडर भी हैं पर काफी डिपरेंट तरीके से कंप्टी ने डिजाइन कर रहा है, अगर हम लोग बुलेट से और क्लासिक से स्वाडी को कंपेर करें, डियल चैनल ABS मिलता है, प्रेंट डि जिपिंग ओपर करते हैं यह खराब रतों पर यह खीचड़ वाले रतों पर, यह जो गाड़ी इसकी प्रेम आप लोग देख रहे हैं यहाप रेड कलर में डिजाइन करी है, जो इसका 500 मोडल आता है, उसकी प्रेम स्टिमिलर्लर लिया पर ग्रीन कलर में कंप्टी निजन कार्बूरेटर क्यूल सफ्लाइ का साथ आता है, 500 वर्जन जो आता है, इसका आरे ट्रायल 500 उसमें क्यूल इंजक्शन यहापर मिल जाता है, जो गाड़ी है रिसेंट्ली राउंच हुई, इसकी मैनूफेक्ट्चिरिंग डेट जैसा कि हम पर देखे है, 22nd February है, MP का इसकी मोडल है यह, जो आप यहाँ पर देख रहा है, यह एक्स्क्लूजीव आरार आटोमोटिव इंदौर पर गाड़ी की फर्स्ट डिलेवरी हुई है, MP की फर्स्ट गाड़ी है, यह मतिप्रदेश की, पीछे रियर सेक्शन गाड़ी का कुछ तरीके का दिखता है, टेल अगे का सेम है, मिट पॉइंट से लेकर पीछे तक जो चेसी से वह कंप्लीट रिडिजाइन मिलता है, यहाँ पर बुलेट यह क्लासिक से कॉपी नहीं करा है, जो गाड़ी है, जैसा कि मैंने बताया है, काबुरेटर फूल सफ्लाइ सिस्टम के साथ में यहाँ पर आती है, जो करेंट बीएस पोर कंट्री में चल रहा है, उसको यहाँ पर यह जो गाड़ी है, कही ना कहीं सैटिस्फाय करती है, डियल चैनल एबीएस को ऑप्चन भी यहाँ पर मिलता है, करते हैं हम लोग ट्राइल स्रीफिप्टी को स्टार्ट और देखते हैं गाड़ी का स्टॉ पर रएल स्टॉ एक पीडिफिफिप्टी के टेसट डाइग पर लोग गाड़ी को करते हैं। एंजिन के जहातक बात है तो यह सेम एंजिन को आलड़ी हम लोग काफी टाइम से क्लासिक 350 और बुलेट 350 पर देख रहे हैं तो एंजिन फ्रंट पर कुछ भी हाँ पर चेंज नहीं है सेम एंजिन, सेम गियरबॉक, सेम गियर रिशुस हम लोगों को मिलते हैं हम लोगों क्लासिक 350 में मिलते हैं चेसे को कम्तियों थोड़ से यहाँ पर रिडिजाइन कर रहा है उसके जो गाड़ी है, इसके हैंडिंग कुछ हद तक यहाँ पर बैटर हो जाती है अगर ऑफ रोडिंग की बात करें, खराब रस्तों की बात करें तो यह जो टायर से यह भी काफी अच्छे ग्रिप यहाँ पर प्रोवाइट करते हैं तबसे बड़ा चेंज जो इस गाड़ी के अंदर लगा वो कही ना कहीं इसके वाइबरेशन से वाइबरेशन का लगता है काफी हद तक यहाँ पर कंटेंड करा है लो एंड का जो रिस्पॉंस है गाड़ी का जो काफी अच्छा है यह लोग अल्रेडे का सिप्रिपुप्टी औ बुलेट्पुप्टी में भी देख चुके हैं जो गाड़ी है इसको अभी हम लोग ने अल्मोस्ट हंडेट तक यहाँ पर एक्सलेरेट करा उसके पाद भी जब यह जो गाड़ी है अपने आर्पीम बेंड के हाई साइड में चल रही थी तो भी यहाँ पर कंटेटली वाइबरेशन प्री थी इजी भी तरीके वाइबरेशन नहीं आ रहे थे हैं हैं यहाँ आप लोग चाहें जिस गाड़ी को बुक कर सकते हैं इसके डिलेवरेशन जल्दी स्टार्ट होने वाली है तो फ्रेंड्स यह था हमारा इंडिया प्रिविव रॉयल एंफिल्ड बुलेट ट्रायल स्रीफिटी को लेकर अगर वीडियो आप लगों को अच्छा लगा हो तो इससे लाइक करें और शेयर करें और साथ हमारा चैनल सब्स्राइब करना ना भूले लेटेस्ट वाटो मॉ